आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 Laptop में Fade और Slide मीनूस View किस तरह से Disable कर सकते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले Type Here to Search में Type करना पड़ेंगा Performance Performance टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा Adjust the Appearance and Performance of Windows आपको इसे Open करना है फिर इस तरह से आपको दिखाई देगा Performance Options Visual Effects में आपको Custom ही Select रखना है और फिर यहाँ पर आपको दिखाई देगा Fade और Slide मीनूस इंटू व्यूँ आपको यहाँ से इसे Un-Tick करना है मतलब Disable तो मैं Un-Tick करता हूँ और फिर नीचे आकर के आपको Apply पर किलिक करना है पहले उसके बाद OK पर किलिक करना है